रूस यूक्रेन जंग से जुड़ी इस वक्त की बहुत बड़ी खबर सामने आ रही है। रूस के रक्षा मंत्री सर्गेई शोइगु ने दावा किया है कि यूक्रेन के हथियार लगभग खत्म हो गए हैं। सर्गेई शोइगु ने यह भी दावा किया है कि अगले पंद्रह दिन में यूक्रेन के पास लड़ने के लिए भी हथियार नहीं बचेंगे। रूस का साफ कहना है कि यूक्रेन आज इसलिए तबाह हो रहा है क्योंकि अमेरिका के इशारे पर Zelenskky रूस से जंग करने पर आमादा है, लेकिन यूक्रेन ये भूल गया है कि रूस के सामने यूक्रेन ज्यादा दिन और टिक नहीं पाएगा क्योंकि उसके हथियार खत्म हो रहे हैं।
Zelenskky के गद्दारों ने बेचे मिसाइल, टैंक, तोप। क्या Zelenskky के गद्दार पिछले सत्रह महीनों से यूक्रेन के साथ गद्दारी कर रहे हैं? क्या Zelenskky के घूसखोर जनरलों की वजह से ही यूक्रेन रूस से जंग नहीं जीत पा रहा है? क्या वाकई में यूक्रेनी सेना के कमांडर और जनरलों ने यूक्रेन के तोप, टैंक और मिसाइलों को औने पौने दामों में बेच दिया है? दुनिया भर के डिफेंस एक्सपर्ट्स यूक्रेनी सेना के करतूतों को लेकर हैरान हैं कि आखिर यूक्रेन को नाटो से मिले बीस लाख करोड़ के हथियारों का घोटाला यूक्रेनी सेना के रिश्वतखोरों ने कैसे कर डाला। हम आपको वो रिपोर्ट दिखाने जा रहे हैं जहां Zelenskky ने सेना में शामिल सभी घूसखोर कमांडर और जनरलों को फौज से निकालकर बाहर फेंक दिया है। जरा Zelenskky का गुस्से से तमतमाता ये चेहरा देखिए। यूक्रेन की राजधानी कीव में हुई बेहद हाई प्रोफाइल मीटिंग में Zelenskky ने चुन चुनकर यूक्रेन के हथियारों का सौदा और घोटाला करने वाले अफसरों को ठिकाने लगा दिया है। हम आपको Zelenskky के एक्शन से जुड़ी पूरी रिपोर्ट आगे दिखाने जा रहे हैं। Zelenskky ने पकड़ा यूक्रेन की हार का घोटाला। इधर बाइडन चीख रहे हैं, नाटो के इकतीस देश खुद को ठगा महसूस कर रहे हैं। वहीं दूसरी तरफ जंग के मैदान में पुतिन के खूंखार सैनिक एक एक करके यूक्रेन के इलाकों को जीतते जा रहे हैं। चार जून दो हज़ार तेईस से शुरू हुआ यूक्रेन का काउंटर अटैक पूरी तरह से नाकाम साबित हुआ है। हैरानी की बात तो यह है कि कुछ रिपोर्ट्स में दावा किया गया है कि यूक्रेनी सेना ने नाटो के लेपर्ड टैंक, चैलेंजर टैंक को जानबूझकर खराब कर दिया है ताकि दुनिया भर में नाटो के हथियारों की धाक खत्म हो जाए।
यूक्रेन के कमांडर इतने बड़े रिश्वतखोर और घूसखोर निकले कि उन्होंने रूस के एजेंटों से पैसा लेकर अपने देश को हराने का ठेका तक ले लिया। रूस के रक्षा मंत्री से लेकर जनरल और कमांडर तक नाटो के हथियारों को खा गए हैं। यूक्रेनी जनरल खा गए नाटो के हथियार। कुछ रिपोर्ट में दावा किया गया है कि रूस के खुफिया एजेंटों ने यूक्रेन के टॉप जनरल से लेकर कमांडरों तक को करोड़ों डॉलर देकर खरीद लिया है, जिसकी वजह से नाटो के हथियार जैसे ही यूक्रेन पहुंच रहे हैं, यूक्रेनी अफसर उन्हें रूसी सेना के हाथों तबाह करवा रहे हैं। कुछ कमांडर के बारे में जर्मनी की एक मैगजीन ने तो यहां तक दावा किया है कि वो नाटो के लेपर्ड टू टैंक को जानबूझकर खराब कर रहे हैं ताकि उन्हें रूसी सेना से युद्ध न करना पड़े। इधर पुतिन की सेना चुन चुन कर नाटो के टैंक, तोप और रॉकेट सिस्टम पर भयानक हमला करके उन्हें जला रही है। पुतिन कई बार कह चुके हैं कि जिस तरह से रूसी सेना ने नाटो के टैंकों को जलाया है, ठीक उसी तरह से रूस यूक्रेन को अमेरिका से मिलने वाले एफ सिक्सटीन फाइटर जेट को भी जलाकर राख कर देगा। अब आप ये जान लीजिए कि भयानक युद्ध के बीच यूक्रेन का युद्ध घोटाला पकड़ने के बाद राष्ट्रपति Zelenskky ने क्या बड़ा एक्शन लिया है। डकार गए बीस लाख करोड़, हार गया यूक्रेन। युद्ध के बीच में Zelenskky ने बहुत बड़ा हाई प्रोफाइल घोटाले को पकड़ा है। Zelenskky ने दावा किया है कि सेना से जुड़े सभी प्रकार के भ्रष्टाचार में शामिल सभी अधिकारियों को बर्खास्त कर दिया गया है। रिपोर्ट्स के मुताबिक Zelenskky ने यूक्रेनी सेना में भर्ती के लिए जिम्मेदार सैन्य भर्ती अधिकारियों को तत्काल प्रभाव से बर्खास्त कर दिया है। दावा किया गया है कि अब तक देश और यूक्रेनी सेना के साथ गद्दारी करने वाले एक सौ बारह सैन्य अधिकारियों के खिलाफ आपराधिक मामलों के तहत कार्रवाई की गई है। Zelenskky ने मीडिया को बताया है कि यूक्रेनी सेना के commander in chief general Valery Zaluzhny को भ्रष्ट यूक्रेनी अफसरों के खिलाफ कार्रवाई करने का आदेश दिया गया है। अभी यूक्रेन के तैंतीस अफसर ऐसे हैं जिन पर रिश्वतखोरी, हथियार घोटाले के आरोप लगे हैं। उन्हें भी सेना से बाहर निकालने की जोरदार तैयारी चल रही है। Zelenskky के गद्दारों ने बेचे मिसाइल, टैंक और तोप।
Наші рішення наступні. Звільняємо всіх обласних воєнкомів. Керувати цією системою мають люди, які точно знають, що таке війна і чому цинізм та хабарництво у час війни – це державна зрада. Натомість воїни, які пройшли фронт або які не можуть бути в окопах, бо втратили здоров'я, втратили кінцівки, але зберегли свою гідність та не мають цинізму, їм можна довірити цю систему комплектування.
अब आप ये भी जान लीजिए कि भयंकर युद्ध के बीच में रिश्वतखोर और घोटालेबाज यूक्रेनी सैन्य अफसरों की वजह से यूक्रेन को कितना नुकसान हुआ है। कुछ रिपोर्ट के दावों के मुताबिक रूस ने यूक्रेन के पास मौजूद नाटो के तीस फीसदी हथियारों को पूरी तरह से तबाह और बर्बाद कर दिया है। यूक्रेनी सेना भी मानने को मजबूर हुई है कि यूक्रेन के पास मौजूद नाटो के तीस से इकतीस फीसदी हथियार मरम्मत के लिए कारखाने भेज दिए गए हैं। अब सवाल उठता है कि अगर साठ से इकसठ फीसदी नाटो के हथियार यूक्रेन युद्ध में नहीं इस्तेमाल कर पा रहा है, तो फिर बचे हुए चालीस फीसदी नाटो के हथियारों से यूक्रेनी सेना जंग कैसे जीतेगी? शायद यही वजह है कि यूक्रेन अभी तक बखमूत पर दोबारा कब्जा नहीं कर पाया है। शायद यही वजह है कि रूस ने यूक्रेन के पूर्वी इलाके में पैंतीस फीसदी इलाके पर कब्जा कर लिया है। शायद यही वजह है कि रूस ने दक्षिणी यूक्रेन और दक्षिण पूर्वी यूक्रेन के बीस फीसदी इलाके पर पूरी तरह से कंट्रोल कर लिया है। और यही सबसे बड़ी वजह है कि अमेरिका, फ्रांस, ब्रिटेन, जर्मनी जैसे नाटो देशों का भरोसा यूक्रेनी सेना और Zelenskky से पूरी तरह से उठ चुका है। इसीलिए इन नाटो देशों ने भारी हथियार और लंबी दूरी की मिसाइलें अभी तक यूक्रेन नहीं पहुंचाई हैं। जानकारों के मुताबिक इसीलिए Zelenskky ने कैमरे के सामने अपने देश के भ्रष्ट सैन्य अफसरों को बर्खास्त किया है, ताकि नाटो का भरोसा यूक्रेनी सेना और यूक्रेन पर बना रहे। यूक्रेनी जनरल खा गए नाटो के हथियार।
Одеська, Київська, Львівська. Хтось брав готівкою, хтось криптовалютою. Хіба, хіба що в цьому різниця, цинізм всюди однаковий. Незаконне збагачення, легалізація незаконно отриманих коштів, неправомірна вигода, незаконне переправлення військовозобов'язаних через кордон.
राष्ट्रपति Zelenskky भले ही अपने सैन्य अफसरों पर सख्त कार्रवाई करने का दावा कर लें कि वो यूक्रेनी सेना में किसी भी घूसखोर और भ्रष्ट अफसरों को टिकने नहीं देंगे, लेकिन अब बहुत देर हो चुकी है। दुनिया भर में मौजूद वॉर एक्सपर्ट्स तक कहने लगे हैं कि यूक्रेन को रूस ने नहीं हराया है, यूक्रेन को यूक्रेनी सेना हरा रही है। डॉलर का लालच, रूबल का चस्का यूक्रेनी अफसरों को अंधा बना चुकी है। उन्होंने यूक्रेन की मौत का सौदा कर लिया है। हालात ये हो गए हैं कि एक तरफ रूस चुन चुन कर नाटो के हथियारों को तबाह कर रहा है, तो वहीं दूसरी तरफ चार जून के बाद से सिर्फ साठ दिन के अंदर तिरालीस हजार से ज्यादा यूक्रेनी सैनिक रूसी सेना पर हमला करते वक्त मारे गए हैं। रूसी सेना के पास यूक्रेनी सेना के एक एक हथियारों और उनकी लोकेशन की इतनी सटीक जानकारी पहुंच रही है, जिसकी वजह से रूस पॉइंट ब्लैंक रेंज से यूक्रेनी सेना पर हमला कर रहा है। हैरानी की बात तो यह है कि जहां यूक्रेन पूरी दुनिया को डंके की चोट पर बता रहा है कि उसने रूस के दो लाख चौवन हजार के करीब सैनिकों को सत्रह महीने से ज्यादा की जंग में मार डाला है और रूस हार रहा है, वहीं हकीकत में यूक्रेन जंग हार रहा है। अब आप ये भी जान लीजिए कि यूक्रेन की जीत का दावा करने वाले अमेरिका के टॉप नेताओं को क्यों कहना पड़ रहा है कि यूक्रेन रूस से जंग हार रहा है और यूक्रेन को अब सरेंडर की तैयारी करनी पड़ेगी।
हम आपको अमेरिका के कांग्रेसमैन माइक क्विगली का बयान दिखाते हैं जो उन्होंने अमेरिका के सी एन एन चैनल पर दिया है। जरा देखिए, अमेरिका के कांग्रेसमैन माइक क्विगली ने यूक्रेन जंग पर क्या खुलासा किया है। रूस यूक्रेन जंग को लेकर अमेरिकी डेमोक्रेट माइक क्विगली ने यूरोप में अमेरिकी कमांडरों से मुलाकात की। अमेरिकी कमांडरों को खुफिया रिपोर्ट के आधार पर क्विगली ने बताया, यूक्रेन के हालात बेहद गंभीर हो चुके हैं। यूक्रेन की क्षमता पर अमेरिका विश्वास खो रहा है। यूक्रेन के काउंटर अटैक के सफल होने की संभावना नहीं है। यूक्रेनी सेना का काउंटर अटैक रूस की पहली रक्षा पंक्ति को भी तोड़ने में सफल नहीं हो पाया है। अब हालात बेहद गंभीर हैं। कीव को मॉस्को से बातचीत करनी पड़ेगी। माइक क्विगली ने अपने दावों में यहां तक इशारा कर दिया है कि यूक्रेन को सरेंडर करना पड़ सकता है। बाईस फरवरी दो हज़ार बाईस से लेकर अब तक यूक्रेन के चार हज़ार नौ सौ भारी हथियार रूस ने तबाह कर डाले हैं, जिसमें नाटो के टैंक, तोप, रॉकेट, एयर डिफेंस सिस्टम शामिल हैं। इधर अमेरिका के टॉप कमांडर्स ने भी माना है कि यूक्रेनी सेना के पास वो क्षमता और हिम्मत नहीं बची है कि वो रूस का मुकाबला अब और कर पाएं। यूक्रेन के जनरलों के दावों पर अमेरिका को जरा भी विश्वास नहीं रह गया है। इसीलिए नाटो से जुड़े देशों ने यूक्रेन को ज्यादा घातक और भारी हथियार देने से मना कर दिया है या फिर हथियार देने में देरी कर रहे हैं। यानी जून से शुरू हुआ यूक्रेन की हार का सिलसिला लगातार तेज होता जा रहा है, जिसकी वजह से अब अमेरिकी जनरलों को Zelenskky का सरेंडर करवाना पड़ेगा। रूस डंके की चोट पर कह रहा है कि यूक्रेन के सभी काउंटर अटैक फेल हो चुके हैं।
Гиперзвуковые авиационные ракетные комплексы «Кинжал», вертолеты Ка пятьдесят два, Ми двадцать восемь, Су пятьдесят семь, Су тридцать пять. Вся эта техника себя великолепно зарекомендовала на сегодняшних вот боевых действиях. И мы все объемы, которые сегодня требуются для Министерства обороны, мы полностью ну, закрываем.
सत्रह महीने की जंग के बाद यूक्रेन के ये हालात साफ साबित करते हैं कि यूक्रेन की बर्बादी के लिए ना तो नाटो जिम्मेदार है और ना ही रूस कसूरवार है। लालची और भ्रष्ट अफसर और नेताओं से भरा यूक्रेन पहले रूस से बदला लेने के लिए नाटो के लालच में फंसता है और फिर यूक्रेन के टॉप अफसर करोड़ों डॉलर के लालच में यूक्रेन की मौत का सौदा कर रहे हैं। अब देखना होगा हारते हाफते यूक्रेन को रूस से कौन बचाता है और कैसे बचाता है।